एक या दो घंटे से ज़्यादा देर की travelling के बाद हम फिजिकली थक क्यों जाते हैं, जबकि पूरा टाइम हम सिर्फ बैठे रहते हैं? और अगर उतना ही टाइम हम घर पर बैठे रहें तो हमें थकान महसूस ही नहीं होती। और कार या बस के कंपैरिजन में ट्रेन में हम कम थकते हैं। I know ऐसा होता तो आप सबके साथ भी है, सिर्फ कुछ फ्रेंड्स को छोड़कर जो डेली ट्रैवल करते हैं, बट आप इस चीज़ को नज़रअंदाज कर देते हैं। इन रियलिटी हमारी थकान फिजिकल कम और मेंटल ज़्यादा है। जब भी हम कार या बस से ट्रैवल करते हैं तो हमारे व्हीकल को न जाने कितनी ही बार ब्रेक लगाने पड़ते हैं, थैंक्स टू इंडियन traffic. साथ ही बहुत से मोड़ भी आते हैं जिसकी वजह से हमारा शरीर एक साइड से दूसरी साइड में हिलता डुलता रहता है, बिल्कुल किसी एक पेंडुलम की तरह। जबकि ट्रेन के केस में तो ऐसा कुछ होता भी नहीं। इसके अलावा व्हीकल की कंडीशन, पैसेंजर सीट्स, एनवायरनमेंट और रोड्स की क्वालिटी अपना अपना रोल बखूबी निभाते हैं। हमें पता नहीं चलता, लेकिन इन लगातार के झटकों की वजह से हमें मेंटली अलर्ट रहना पड़ता है। हमारा ब्रेन हमारे पोस्चर को मेंटेन रखने के लिए लगातार हमारी मसल्स को इंगेज रखता है, जिसकी वजह से हमारी मसल्स को लगातार एक्टिवली वर्क करते रहना पड़ता है और एक लंबे समय के बाद हम थक जाते हैं। लेकिन यदि हमारा माइंड किसी और चीज़ पर लगा हो तो डेफिनेटली हमें इसके कंपैरिजन में कम थकान महसूस होती है। फॉर एग्जाम्पल, कोई इंटरेस्टिंग म्यूजिक सुनना या फिर थोड़ी सी देर सो ही जाना। इनफैक्ट अगर हमारी साइड में कोई लड़की बैठ जाए तो भी। तो मेक श्योर नेक्स्ट टाइम जब भी ट्रैवल करो तो अपने पास हेडफोन्स या ईयरफोन्स ज़रूर रखना, या फिर भगवान से दुआ करना कि साइड में किसी लड़की को बैठा दे, और अगर कुछ भी ना हो तो मेरी तरह सो जाना। Take care, thank you.